अगली खबर है जलाशियों के संडक्षन को लेकर एक तरफ प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान जलाशियों के संडक्षन के लिए जल अभिशेक अभियान चलाते हुए कह रहे हैं कि प्रदेश के भूमाफियाओं को जमी दोस कर देंगे बावजूद इसके अगडाल तहसील हुजूर निवासी रामदयाल शुकला एवं राम करन शुकला ने आम निस्तार तालाब के आगोर की भूमी को मेसर्स अर्थ बिल्डर को बेच कर तालाब का स्थिवत्व खत्म कर दिया है गौर्टलब है कि ग्राम दुबहाई अगडाल राजश्व निरीक्षक मंडल कोठी तहसील हुजूर नगर रीवा स्थित रनिहा तालाब एवं आम निस्तार की भूमी को राजश्व अधिकारियों से साथ गाट कर आम निस्तार तालाब से विलोशित करा दिया और बहुमूल्य जमीन कुल रकवा लगबग 8 हेक्टियर को बेच दिया जिसके चलते ग्रामीन जनों में एक भारी आक्रोश है पीडित किसानों ने बताया कि अर्थ बिल्टर ने आगोर के चारो तरफ दिवार खड़ी करके कैच्चमिंट एरिया से आने वाले पानी को ता तालाब के ऊपर एक दूसरा तालाब बन गया और सैकडो एकर भूमी में लगी किसानों की फसले नश्ट हो गई तालाब के आगोर में मिटी फिल करके मेरवा सड़क का निर्मान कर तालाब के सुरूप को खराब करा जा रहा है जिसके चलते किसानों को आर्थिक एवं मानस क्षति पहुँच रही है इसके लावा परिस्थित की संतुलन बिगणने से परियावर्नी संकटवा बाढ़ का खत्रा भी पैदा हो गया है ग्रामीर जनोंने जीला कलेक्टर एवं रीवा सांसद सहित प्रशाशनिक अधिकारियों वा जन प्रतिनिदियों से तालाब के जो यह रनिया तलाव है तो उससे लगी कम से कम तलाव की उपर सौ एकड़ जमीन है जो हम जैसे किसानों की है उसमें हम खेती करते हैं तो यह जमीन क्या किये हैं कि तलाव की उपर साइट की जमीन जो उसमें धार में पानी आता था हमारे खम लोगों खेत से बैके आता था यह किसी भूस्वामी को भेज दिया है जिसने उसने तलाव को खतम करके उसमें प्लाटिंग करके उसमें बॉंड्री बनाके उसको पूरा एकदम पैक कर दिये हैं जिससे उधर का उपर साइड की सव एकड़ जमीन से पानी बहकर तलाब में आजा था तो वह पानी अब नहीं आ पा रहा है और उसको वहीं पर क्लोज करके उधर ठप कर दिया गया है जिसके करण उधर की सव एकड़ जमीन संतिंग पूरी जो है पानी से एकड़म ग्रसीत है इसमें खेती करना संभव ही नहीं है बस यही हमारी एक समस्या है आपका नाम क्या समस्या है रंधियत अलाब को लेकर समस्या है कि आम निस्तार का तालाब था वह तो उसको सिरायत को आप एधन दिये स्रीमान कलेक्टर महोदे को दिये सांसद महोदे को दिये अब यह आसा लगाए बैठे है कुछ कारवाही होगी उसमें